किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan चैनल में। किसान साथियों, नींबू की बागवानी में हर किसान का सपना होता है कि वो नींबू की हस्त बहार ले, जिसकी तैयारी हमें सितंबर माह से करनी पड़ती है और इसमें नवंबर माह में फूल आते हैं और मार्च से लेकर मई तक आपको फसल मिलती है। इस समय बाज़ार में नींबू का भाव अधिकतम होता है क्योंकि देश के अधिकतम भाग में गर्मी होती है और इस कारण नींबू की बहुत मांग होती है। परंतु अगर हम जो सोच लें वह हो जाए तो जीवन में कोई समस्या ही न रहे और प्रत्येक आदमी बहुत खुश हो। जैसा कि आजकल प्रकृति ने कोरोना का कहर बरपाया हुआ है और सब परेशान हैं, लेकिन फिर भी कोई ना कोई कार्य कर रहे हैं सावधानी से। किसान साथियों, हस्त बहार की तैयारी हम सितंबर माह में करते हैं। पिछले वर्ष आपने देखा होगा कि देश के अधिकतम भाग में पूरे सितंबर माह में बारिश हुई थी। जब बारिश हो जाती है तो हमें नींबू के पौधों को ताव देना मुश्किल हो जाता है। मुश्किल ही नहीं, नामुमकिन होता है, क्योंकि बिना ताव दिए आप जो है ना फल की इतनी मात्रा नहीं ले सकते। एक हमारे किसान हैं नावेद शेख। नावेद शेख बहुत अनुभवी किसान हैं और नींबू के खेती करते हैं। nimboo ki bagavani में उनकी बहुत रुचि है और मैं तो इस विषय में उनको अपना गुरु मानता हूँ। पिछले वर्ष जब देश के अधिकतम भाग में बहुत बारिश हुई, मेरे यहाँ पर नहीं हुई थी, तो मैंने नींबू की बागवानी की हस्त बहार की दो वीडियो दिखाई थी। जब मैंने नावेद भाई से पूछा कि नावेद जी, आपकी जो है ना जब ताव नहीं दे सके तो आपने क्या किया, उस समय तो वो चुप रहे और उन्होंने मुझे सिर्फ इतना कहा कि त्यागी जी देखते हैं, कुछ तो करेंगे, फल फसल तो लेनी है। जब उन्होंने अप्रैल महीने में अपनी फसल दिखाई तो मैं अचंभित रह गया। मैंने उनसे कहा कि आपने यह प्रबंधन किस प्रकार किया, इसको मुझे लिख कर दीजिए, और मैंने बैठकर उनके साथ पूरा डिस्कस किया और इसे लेख के रूप में लिखा। किसान साथियों, आज मैं वीडियो में बहुत कुछ नहीं बताऊंगा, इसके लिए आपको ये लेख पढ़ना होगा। इस लेख में मैंने बात कर पूरी तरह जानकारी दी है कि अगर सितंबर माह में बारिश हो और मौसम प्रतिकूल हो तो किस प्रकार नवेद भाई ने 29 अक्टूबर से ये कार्य शुरू किया और अप्रैल के माह में अपने फसल ली। इतने अच्छे नींबू हैं कि मैं उन सब की फोटो आप लोगों को दिखा रहा हूँ।
बाग बहुत अच्छा है, फसल भरपूर आई है, नींबू बहुत चमकीले हैं और बहुत ही रसीले हैं। आप भी इन्हें देखकर मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। किसान साथियों, ये होता है किसी काम में लगन होना और उसे सीखना। कोई भी आदमी सीख कर नहीं आता इस दुनिया में, लेकिन अगर उसके अंदर लगन है और निष्ठा है तो वो अवश्य सीख लेगा। तो आप Amazing Kisan dot com website पर जाइए और जो वहाँ पर न्यूज़ अपडेट का एक रोलिंग मैटर आता है उसको क्लिक करिए तो आपको ये कागजी नींबू की हस्त बहार प्रतिकूल मौसम में प्रबंधन किस प्रकार करें, यह लेख आपको मिलेगा। या आप नींबू की बागवानी सेक्शन में जाइए, वहाँ पर ये लेख आपको मिलेगा। आप इसे डाउनलोड करिए, अपने पास संजो कर रखिए और अगर आपके सामने भी ये समस्या आती है तो इसमें दिए गए उपाय को करें। हाँ, एक बात का ध्यान रखें, ये ज़रूरी नहीं है कि जो रोग या बीमारी नावेद जी के यहाँ आई है वो आपके यहाँ भी आई, इसमें थोड़ी सावधानी बरतना। तो किसान साथियों, ये थी मेरी आज की प्रस्तुति कागजी नींबू की हस्त बहार, जो प्रत्येक नींबू की बागवानी करने वाला किसान चाहता है। दूसरी बात यह है कि मुझे दो और वीडियो मेरी लगभग तैयार हैं, मैं उनके बारे में थोड़ा बताना चाहूँगा। पहली वीडियो है कि आपने पौधे बहुत अच्छे पाल पोस कर बड़े किए हैं, पौधे बिल्कुल स्वस्थ हैं, सब चीज़ ठीक है, लेकिन चार साल हो गए उनमें फूल नहीं आ रहा है। ये फूल क्यों नहीं आ रहा है ये मैं बताऊंगा आपको अगली वीडियो में। ये हमारे यहाँ कुछ किसान हैं जिन्हें हमने उपाय बताया और उनके यहाँ फूल आए। किसान साथियों, मैं उसी पर वीडियो बनाता हूँ जो कार्य करता हूँ या जो किसी भी मेरे किसान ने कार्य किए हैं। किसान साथियों, एक मैंने और लेख लिखा है जिसका प्रारूप मुझे एक किसान ने भेजा था। उसने बताया था कि त्यागी साहब, कैसे जब हम नर्सरी वालों के पास जाते हैं तो नींबू के बारे में वो हमें एक स्वप्न दिखाते हैं और हमें लिखकर एक कागज़ पर ये बता देते हैं एसी कमरे में बैठकर कि इससे आपको इतनी आमदनी होगी, आप लखपति बन जाएंगे। वो पौधे लगाएगा भी, चार गुने महंगे पौधे आपको देगा, पाँच गुने महंगे पौधे आपको देगा, पौधे लगाएगा भी, एक साल में अच्छी फसल भी दिखाएगा, उनको इसी कमरे में एक घंटे के अंदर बैठे-बैठे बिकवा भी देगा और आपको कितना फ़ायदा होगा ये बत-, अ, बताएगा और आप मंत्रमुग्ध होकर उसके पौधे ले। उसके बाद आती है दवा विक्रेताओं की बात। अधिकतर किसान क्या करते हैं कि कोई भी बीमारी होती है उसका फ़ोटो खींचते हैं और अपने दवा विक्रेता के पास जाते हैं। उसकी भी गलती नहीं है, उसकी इतनी समझ नहीं होती है, वो एक की बजाय तीन बीमारियों की दवाई आपको दे देता है, चूँकि उसका काम होता है अपनी अधिक से अधिक दवाई बेचना।
इसके लिए एक बहुत छोटा सा उपाय बताया है हमारे उस किसान ने, जो मैं आपको उस वीडियो में साझा करूंगा। आप इंतज़ार करिए इन दोनों वीडियो का। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।